नमस्ते जी अगर हम दुकान से कोई 10 रुपे की चीज खरीते हैं या उससे जादा की कोई चीज खरीते हैं तो उसका कोई ना कोई एक एक एक्सपारी डेट जरूर होता है चाहे वो डेली एसेंशल्स हो या फिर हमारे कोई खाने की चीज हो उन सबका एक्सपारी डेट होता ह लेकिन एक चीज जिसका expiry date नहीं होता है वो है हमारी प्रार्थनाएं जो हम येश्य मसी से करते हैं हमारा एक मिनट जो हम प्रार्थना में बिताते हैं परमेश्वर कभी उस एक मिनट के भी कहजार नहीं रहते वो सही समय पर हमारी प्रार्थनाओं का उत्तर जरूर देते हैं इसलिए हमारी प्रार्थनाओं का कोई भी expiry date नहीं होता है और बचन में लिखा है मेरे दिन तेरे हाथ में है तो जब हमारे सारे दिन परमेश्वर के हाथ में है तो हमें चिंता करने की क्यों सरवत है परमेश और हमारी प्राथनाओं का उत्तर सही समय पर, सही टाइम पर जरूर देंगे तो इसलिए आप लोग किसी विबात की चिंता न करें और निरंतर प्राथना में लगे रहें Have a nice day, God bless you